शाम होते ही बुझा देती हूँ चराग सारे, एक दिल ही काफी है तेरी याद में जलने के लिए। <laughs> नहीं, आरजे मीनाक्षी कोई शायरी नहीं कर रही है, बट यस संडे के दिन आपसे मिलना है तो शायराना मूड तो हो ही जाएगा। 94.3 MYFM आप सुन रहे हैं मेरे यानी आरजे मीनाक्षी के साथ, और आरजे मीनाक्षी आपको संडे को सुनाई देती है इस शो पर जिसका नाम है My Money Guru, which is brought you by Finvasia. और बहुत सारी इन्फो हमें मिलती है, मतलब इन्वेस्टमेंट्स और फाइनेंसेस को लेकर मेरे ज्ञान में तो लगातार वृद्धि हो रही है, और ये वृद्धि है इनके कारण जो मेरे सामने बैठे हैं। मेरे साथ है Finvasia के को फाउंडर नैटी। अब नैटी, मुझे ये बताइए, मैं सोच रही थी कि you know जैसे वो एक डायलॉग है ना सोनाक्षी सिन्हा का कि थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, प्यार से लगता है। यहाँ पे वो हालत है इंडिया में कि थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, इन्वेस्टमेंट से लगता है। <laughs> मतलब इंडियन इन्वेस्टर्स इतना डरते क्यों हैं इन्वेस्ट करने से?
अब मीनाक्षी, अगर आप होलसम पर्सपेक्टिव से देखें तो यूएस में या और डेवलप्ड मार्केट्स में तकरीबन 80% household saving goes into the stock market. India में वही सेविंग अबाउट 6% के आसपास है।
Oh God, such a disparity.
Yeah, from 80% to 6%.
Yeah.
India में investors uh, link a lot of investing in the stock market to gambling, सट्टा बाजार की तरह से उसे देखा जाता है, which to some extent is also uh, understandable, क्योंकि अगर हम देखते हैं कुछ रिसर्चेस वगैरह हुई हैं इंडिया में जिसमें पाया गया है कि जो इंडिया के एवरेज रिटेल इन्वेस्टर है, he has lost about uh, 8,300 crore rupees in the stock market over the last, uh, you know, 5 or 7 years.
हम्म। बाप रे। तो क्या ये सही है कि आप इन्वेस्ट करेंगे तो इतना नुकसान होगा, मतलब जैसे आप बता रहे हैं?
Yeah, but on the flip side, if you look at it, there are also individuals who have made a lot of money and a lot of fortunes.
hmm.
For example, Rakesh Jhunjhunwala. So he started with uh, 5,000 rupees in 1985. Uh, today, uh, he's one of the richest investors in India. Uh, his average profit per day is 70 lakh rupees.
right. एक दिन में 70 लाख कमाता है। मुझे मीनाक्षी झुनझुनवाला बनना है। <laughs> okay.
<laughs> But you know, the big disparity comes because of a lot of reasons. Uh, it comes because retail investors have been treated a certain way.
हाँ, Hmm.
Uh, they have been uh, guided a certain way, जिसके कारण से नुकसान होते रहे हैं, and that is what we are looking to change as well.
right. तो पर ये नुकसान कैसे कम किया जाए, इस बारे में हम बात करेंगे नैटी आपसे थोड़ी देर में। फिलहाल आपकी अगर इन्वेस्टमेंट रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कि कहाँ इन्वेस्ट करें, कहाँ ना करें, कौन सा स्टॉक बेस्ट रहेगा, तो डायरेक्टली एक नंबर मैं आपको दे रही हूं, वो है zero one seven two double six seven double zero double zero पे, या फिर आप लॉग ऑन भी कर सकते हैं W W W dot my money Guru dot Finvasia dot com पे। सुनते रहिए 94.3 MYFM आरजे मीनाक्षी के साथ जियो दिल से। यार मैं कई बार सोचती हूँ कि लोग इतना इतना पैसा स्टॉक मार्केट्स में लूज करते क्यों हैं। हम्म, फिलहाल आप बहुत कुछ लूज करते हैं अगर आप नहीं सुनते MY MONEY GURU. 94.3 MYFM आप सुन रहे हैं मेरे यानी आरजे मीनाक्षी के साथ, और आप सुन रहे हैं show My Money Guru which is brought to you by Finvasia.
और हमारे साथ हैं Finvasia के को फाउंडर नाटी। नाटी, अभी आप बता रहे थे कि राकेश झुनझुनवाला को इतना सारा प्रॉफिट हुआ, इतना फायदा हुआ और कितने सारे लोगों को लॉसेस भी होते हैं, तो क्या मतलब सारी दुनिया भर का प्रॉफिट सिर्फ राकेश झुनझुनवाला के पास जा रहा है? इतना लॉस होता ही क्यों है लोगों को?
Uh, retail investors have been on the losing front for a very long time और उसका सबसे बड़ा कारण है leverage which becomes from the greed factors.
Leverage from the greed factor, मुझे दोनों ही समझ में नहीं आए।
लेवरेज है मीनाक्षी, जैसे मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपया है, आपको लगता है कि आपकी एफिशिएंसी स्टॉक मार्केट में बहुत अच्छी है और आपको एक लाख की जगह आपको पाँच लाख रुपया डालना है, तो आप ब्रोकर से जाके बेसिकली लेवरेज लेते हो कि ए, एक तरह का लोन ब्रोकर से लेते हो आप, जिससे क्या होता है कि अगर मान लीजिए कोई स्टॉक दस परसेंट ऊपर जा रहा है, आपने एक लाख रुपया डाला और चार लाख रुपया ब्रोकर से लोन लेके डाला, तो टोटल आपने पांच लाख डाल दिया।
ठीक है। हम्म हम्म मतलब लोन लेते हो एक तरह का? अच्छा। हम्म
तो जब दस परसेंट ऊपर जाता है तो इंस्टेड ऑफ आपको दस हजार रुपए बनने के, अगर आपने लाख रुपया डाला तो आपको पचास हजार रुपए बनते हैं। So your return becomes fifty percent.
my God definitely Okay
But there is also flip side to it. Imagine कि अगर आपने एक लाख रुपया डाला और आपने चार लाख का लोन लेके पांच फाइव टाइम्स लेवरेज लेकर आपने इन्वेस्ट किया, अगर वो स्टॉक बीस परसेंट गिर गया तो आपका सारा सारा पैसा वाइप आउट हो जाएगा।
हम्म हाँ, तो फिर
That is what has been happening. Uh, there are two main emotions that drive anybody's investment. One is greed and one is fear. Greed is where you go and you ask for leverage and you ask for, you know, uh, to enhance your returns from 10% to 50%.
Right.
Fear is जब आपका नुकसान होना शुरू होता है, you're like, इससे बाहर निकलो जल्दी जल्दी, मुझे नुकसान और नहीं लेना.
निकलो बाहर, नहीं लेना।
As a result, they all compound. One of the best investors in the world, Rakesh Jhunjhunwala, Warren Buffett, they make 25 to 28% a year anyways to begin with.
Hmm
If any investor is trying to make 40, 50% a month, he is going to lose money. That is, uh, that is almost like gambling.
Yes.
That is not investing. So I would say use leverage judiciously. Don't get into the trap of greed and fear and have your expectations right from the stock market.
क्या जबरदस्त टिप्स देते हैं आप। बस ऐसी ही टिप्स अगर आपको चाहिए तो आप भी डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं ये नंबर zero one seven two double six seven double zero double zero पे, और आप या फिर लॉग ऑन भी कर सकते हैं W W W dot my money Guru dot Finvasia dot com. अब इतनी सारी बातें होती हैं Finvasia की, बट ये Finvasia एग्जैक्टली है क्या? हाँ, नाटी आपसे पूछेंगे थोड़ी देर में। सुनते रहिए 94.3 MYFM RJ Meenakshi के साथ। औसम वाले गाने भी चल रहे हैं। ठीक है दिल से। आपको पता है ऑफिस में लोगों ने मेरा नाम क्या रख दिया है? आजकल वो बुलाते हैं मीनाक्षी Finvasia. <laughs> 94.3 MYFM आप सुन रहे हैं मेरे यानी आरजे मीनाक्षी के साथ, और आप सुन रहे हैं जी show My Money Guru which is brought to you by Finvasia. And yes, मेरे साथ हैं again co founder of Finvasia Natty. भाई नाटी, हम इतना Finvasia Finvasia करते रहते हैं, जरा लोगों को खुल के बताइए कि Finvasia है क्या, what is it all about?
Uh, Meenakshi, Finvasia basically, uh, I would say तीन मेजर बकेट्स जो हमारे हैं. Uh, Finvasia is a brokerage company. Uh, हम ब्रोकरेज प्रोवाइड करते हैं. We are an asset management company. We uh, manage assets for uh, large banks and hedge funds. We are uh, a funding company. We basically raise uh, capital for corporate clients uh, जिनकी कैपिटल रिक्वायरमेंट रहती है. Uh, not the ones पाँच दस लाख वाले, but more like पचास सौ करोड़ वाले.
Right.
The total assets uh, under advisory जो अभी तक हम, जो हमारे पास हैं, जो हम लोगों के लिए मैनेज कर रहे हैं, तकरीबन छह सौ करोड़ के आसपास हैं <laughs> अप्रॉक्सीमेटली।
600 करोड़ बड़े लोग।
<laughs> Uh, we are investing in 14 countries, uh, all the way from Australia to Brazil.
Okay. Mm-hmm.
Uh, we have our physical office in three countries, uh, Canada, UK, and India.
Wow.
उसके अलावा we are registered with the Securities and Exchange Board of India as an FII for institutional investors. Uh, we have our own tickets on, uh, you know, the major, uh, the National Stock Exchange and MCX. And we are also registered with Securities and Exchange Commission of America as an investment advisor. So those are the kind of things, uh, the umbrella of Finvasia offerings, I would say.
So Finvasia is going to be the next Goldman Sachs.
Um, and actually, I think Finvasia is going to have its own identity, but uh, not uh, following somebody else.
Finvasia is going to be Finvasia, yeah.
Yeah, Finvasia is going to be Finvasia.
Wow, that's a great attitude. वैसे यस, अगर आप Finvasia के बारे में और ज्यादा जानना चाहते हैं या फिर आप फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर हैं, इन्वेस्टमेंट शुरू करना चाहते हैं, पता नहीं क्या करें, तो आप डायल करेंगे डायरेक्ट नंबर 017266700000 पे, या फिर आप लॉग ऑन भी कर सकते हैं www.mymoneyguru.finvasia.com पे। सुनते रहिए 94.3 MYFM. अगले हफ्ते मार्केट का हाल क्या प्रिडिक्ट करने वाले हैं नैटी, जानेंगे थोड़ी देर में जियो दिल से। आजकल आप चंडीगढ़ का मौसम देख रहे हो, कितना अनप्रिडिक्टेबल हो रहा है ना, एकदम से धूप निकल आएगी, एकदम से बारिश हो जाएगी। <laughs> लेकिन इससे भी ज्यादा अनप्रिडिक्टेबल होता है मार्केट का मूड, लेकिन वो हम पकड़ते हैं MY MONEY GURU के साथ। 94.3 MYFM आप सुन रहे हैं मेरे यानी आरजे मीनाक्षी के साथ, और संडे की ये शाम MY MONEY GURU के नाम, which is brought you by Finvasia. मेरे साथ हैं को फाउंडर ऑफ Finvasia natty. Natty, हमें ये बताइए कि अगले हफ्ते मार्केट्स का क्या हाल प्रिडिक्ट करते हैं आप?
Uh, Meenakshi, इस uh, coming week uh, we are looking at FOMC minutes, which is extremely important, which is coming on Wednesday. Uh, उसके बाद फ्राइडे uh, को कंज्यूमर सेंटिमेंट रिलीज होने वाला है। स्पेशली FOMC Wednesday का जो इवेंट है that is going to impact gold, silver और currency मार्केट को बहुत ज़्यादा। That's something people should watch out for. और हमारी एक जो इस सीरीज की एक्सपायरी है that is on twenty third of April हो गई है वो। So that is going to be also very watchful event क्योंकि it is right before the elections that people should be watching out for.
Okay, okay, तो मुझे ये बताइए कि कोई टिप्स अगर आप देना चाहें, मतलब इन्वेस्टमेंट करने के लिए कहाँ पर करें, कहाँ ना करें।
इस हफ्ते Meenakshi, I would say buy call option in Reliance. मई की call option is something that I would highly recommend buying nine sixty की मई की कॉल option, जिसका तकरीबन रेट अड़तालीस रुपए के आसपास चल रहा है। We think it can potentially go to one fifty rupees और इसमें जो आपका मैक्सिमम लॉस है वो अड़तालीस रुपए का है, पर आपका maximum profit is almost two hundred percent in less than a month and half.
सो पर मुझे बताइए, जो इतने बढ़िया बढ़िया आप क्लेम्स भी करते हैं और इतने सारे लोगों को आप एडवाइस कर चुके हैं, हम लोग चार पांच हफ्ते से यही कर रहे हैं कि यहाँ पे इन्वेस्ट करो, यहाँ ना करो, कितना फायदा एक्चुअली में लोगों को हुआ है जो लोग हमें कॉल करते हैं, जो आपको कॉल करते हैं?
Uh, Meenakshi, we have been actually very lucky in that respect. I would say the stocks that we have recommended is uh, अभी तक बजाज ऑटो हमने recommend किया था, पंजाब नेशनल बैंक और recommend किया था, IDFC, State Bank of India, Bank Nifty, ICICI, ये stocks हमने recommend किए over last uh, five six weeks.
जी ji बिल्कुल।
We have seen each one of them going up between 18 to 25% on an average in last one month. So
God, मैं मैं आपको हमेशा से कहती हूँ ना, आप ज्योतिषी हो।
<laughs>
<laughs> और पांच छह हफ्ते से Finvasia शो भी चल रहा है, तो मतलब लकी हो रहे हैं हम बहुत <laughs> और ज्यादा।
Uh, yeah, we are being a boon for the market, I would say.
Yes absolutely और ये बूम ऐसे ही चलता रहेगा अगले हफ्ते तक। यस yes, हमारी आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते another episode of My Money Guru. तब तक के लिए you take care, have a great weekend. बताओ वीकेंड तो अब खत्म ही हो गया। आरजे मीनाक्षी आपको कल सुबह फिर से मिलेगी सलाम चंडीगढ़ पे। या till then take care. 94.3 MYFM पे आरजे मीनाक्षी कहती है जियो दिल से।